MP के पूर्व मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान ने दोट्टू का एलान किया है कि मैं किसी से मांगने से अच्छा है मर जाना पसंद करूँगा जब सारे नेता मुख्यमंत्री बनने के लिए दिल्ली पर इक्रमा कर रहे थे तब भी शिवरा सिंग ने साफ कहा था कि मैं दिल्ली नहीं जाओंगा पूर मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान के चहरे पर पीड़ा के भाव साफ दिखे जा सकते हैं सुमवार को भाजपा आलकमाने शिवरा सिंग की जगे डॉक्टर मोहन यादव को मुख्यमंत्री बना दिया नए सीम मोहन यादव के नाम पर मोहर लगने के बाद आज पूरवर सीम शिवरा सिंग चोहान ने कहा कि बहने मेरे लिए वोट बैंक नहीं है मैं जब मुख्यमंत्री नहीं था तब भी मैं कन्या विवा करता था शिवरा सिंग चोहान ने कहा कि मैं अपनी बहनों के लिए हमेशा मौजूद रहूँगा पूर्मुखे मंदेश रासिम चौहान ने कहा कि मैं किसी से मांगने से अच्छा है मर जाना पसंद करूँ और आज जब मैं यहां से विदाई ले रहा हूं तो मुझे इस बात का संतोस है कि 2023 में फिर भारी बहुमत से भारती जन्ता पार्टी की सर्कार्ट है मेरा मन आनंद और संतोस से भरा हूए है लाखों कारी करता हो कैपरिस्रम से पुर्धान मंत्री जी के आसिरवाथ से उनकी लोग्रिता के कारण केंदर और राजी की भी कल्लान कारी ओजनाव के कारण जिसमें लाडली महना का भी योगदानी जबरदस्ट है यह सरकार बनी लेकिन मेरे मन में संतुर्स है कि सरकार भारी बहुमत बाली सरकार जिसको अर्टालीस दसमला पांच पांच परसेंट वोट मिले अब तक के सबसे ज़्यादा वो सरकार बनाके मैं जाऊँगा और मुझे इस बात का भी संतुर्स है कि जब मदपदेश हमें मिला था विरासर में तो एक पिछला और बीमारू मदपदेश मिला था एक लंबा सफर हमने विकास और प्रगती का ते किया और इन वर्सों में मैंने मुझे मैं जितनी च्छमता थे मुझे मैं जितना सामर्थ था मैंने पूरा ज्छोग के अपने प्रदेश के लिए और जन्ता के कल्यान के लिए काम करने की कौस्स थी मैं अपनी च्छमताओं को अनंत नहीं मानता लेकिन जितनी भी थी मुझे मैंने पूरी प्रमानिक्ता पूरी इमानदारी पूरे परिश्रम के साथ प्रदेश का विकास और अपने प्राणों से प्यारी जन्ता का कल्यान हो इसमें अपने आप कुछों का कट्भवाली सडकों से सांदार हाईवे वाले सडकों का प्रदेश मद्धप्रदेश बन गया अंधेरों के घेरों से निकाल के उजालों की नई दुनिया में हम मद्धप्रदेश को लेके आए किर्सी के छेतर में चमतकार हुआ है आप सब जानते हैं मैंनी विसे सग्य कहते है एक 169 लाख मीट्रिक टन से उर्पादन बढ़के 619 लाख मीट्रिक टन हुआ एगरिकल्चर ग्रोथ मद्धप्रदेश की चमतकृत करने वाली है और वो ही मद्धप्रेश की आर्थिक प्रिगती का फिर बड़ा कारण बने ग्यारा हजार रुप्या पर कैबिटा इंकम से हम एक लाख चालीस रुप्या तक लेके आप आए 71,000 करोड की GSDP को हम बढ़ाके आज 14,000 करोड के पार ले गए इंडस्ट्रियल ग्रोथ रेट भी हमारी 24% पहुँच गई और सामान ने सब्दों में अगर मैं सोचता हूं तो भट्ट सूर से हमारा सफर हैं सुरुआ था उससे मेट्रो टैन तक का सफर हम ने ते किया टप्रे वाली आई टी आई से हम ग्लोबल स्किल पार्क तक पहुँचे मेडिकल कॉलेज ने हो या सीम राईजी स्कूल हो टूरिजम के छेतर में काम करना हो या सांस्कृतिक पुनरुथान का एक नया दौर आप देख रहे हैं दखल नियूज